Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक प्रिंस cut Blouse की cutting. यहाँ मैंने कपड़े को दो भाग में फोल्ड कर लिया है। हमारा चेस्ट यहाँ थर्टी एट इंच है। चेस्ट चेस्ट का मेज़रमेंट निकालने के लिए हमारा जितना भी चेस्ट है उसमें हम फोर से उसको हम फोर से डिवाइड कर लेंगे और उसमें दो प्लस कर देंगे। मैंने यहाँ डबल कपड़ा ऐसे ही फोल्ड कर लिया है। इसके बाद हम ब्लाउज की लंबाई पर निशान लगाएंगे। ब्लाउज की लंबाई हमें रेडी चौदह इंच चाहिए तो हमें एक इंच मार्जिन के लिए पंद्रह इंच लेंगे। यहाँ पर मैंने पंद्रह इंच पर एक निशान लगा लिया है। आपको ब्लाउज की जितनी भी लंबाई चाहिए उसमें आप एक इंच प्लस कर कर लंबाई पर निशान लगाएं। यहाँ शोल्डर के लिए मैंने छः इंच निशान लगाया है। ये थर्टी एट इंच का ब्लाउज है चेस्ट का, तो मैं यहाँ छः इंच पर शोल्डर का निशान लगा रही हूँ और आर्म होल के लिए मैं यहाँ पौने सात इंच पर निशान लगा रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ साढ़े छः, यहाँ दोनों निशान को हम मिला लेंगे। इसके बाद हम आर्म होल का गोलाई का निशान लगाएंगे। आर्म होल की गोलाई के लिए यहाँ मैं डेढ़ इंच का निशान लगा रही हूँ। यहाँ हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे। इसके बाद हम हमारे नेक के लिए निशान लगाएंगे। नेक के लिए यहाँ हमें ढाई इंच चौड़ाई में ये हमारा बैक नेक है, तो इसकी लंबाई जो है मैं यहाँ नाइन इंच रख रही हूँ और चौड़ाई इसकी जो है ढाई इंच है। पीछे वाले भाग में हम एक इंच का यहाँ टक्स लगाएंगे जो हमारे दोनों शोल्डर के बीच में होगा। इसके बाद यहाँ हम हमारे चेस्ट का निशान लगा लेंगे। चेस्ट के लिए हमारा चेस्ट का चौथा पार्ट, यहाँ अड़तीस इंच चेस्ट है तो हमारा चौथा पार्ट आया था नाइन पॉइंट फाइव इंच और हम उसमें दो प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। हमारे पीछे वाले पार्ट की जो drafting है कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसे कट कर लेंगे। आप बस मेज़रमेंट का ध्यान रखें। अगर आप मेज़रमेंट सही लगाएंगे तो आप किसी भी तरीके से cutting करें, आपकी जो ब्लाउज की फ़िटिंग है वो परफेक्ट बैठेगी। सबका अपना अपना तरीका होता है blouse cutting करने का, बट आप मेज़रमेंट का ध्यान रखेंगे तो आपका ब्लाउज परफेक्ट बनेगा। ये हमारे बैक पार्ट की cutting पूरी हो चुकी है। अब हम बैक पार्ट को एक डबल फोल्ड कपड़े पर रख लिया है मैंने, इसी से हम फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे।
फ्रंट पार्ट की cutting करने के लिए हम जो बैक बैक पार्ट का हमारा शोल्डर है और आर्म होल है और उसकी लंबाई पर निशान लगा लेंगे। हम यहाँ इसके शोल्डर में जैसा निशान लगाए वैसे ही लगा लेंगे जैसा हमने बैक पार्ट में लगाया है। और आर्म होल का भी हमने निशान लगा लिया। अब इसकी लंबाई पर निशान लगा लेंगे क्योंकि दोनों भाग की लंबाई हम पंद्रह इंच रखेंगे। इसके बाद हम बैक पार्ट को अलग कर लेंगे। अब हम यहाँ फ्रंट के गले के लिए निशान लगा रहे हैं तो इसकी चौड़ाई हम ढाई इंच रखेंगे। और फ्रंट का जो गला है उसकी लंबाई जो है मैं यहाँ सिक्स इंच रख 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 रही हूँ। अगर आपको इसे बढ़ाना या घटाना है तो आप अपने हिसाब से बढ़ा या घटा सकते हैं। अब हमारा जो यहाँ आर्म होल है वो हमने बैक पार्ट में जितना आर्म होल रखा था वो लगाया है, पर फ्रंट में जो हम आर्म होल लगाते हैं वो बैक पार्ट से कम होता है। यहाँ तो हम पौन इंच पौन इंच आधे से भी आधा इंच होता है, उसे पौन इंच बोलते हैं। हम यहाँ उसे निशान लगाएँगे और उस निशान से इसे गोलाई दे देंगे। अब हम जब cutting करेंगे फ्रंट पार्ट की तो जो नीचे वाला, अंदर वाला जो हमने निशान लगाया है वहाँ से cutting करेंगे। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। इसके बाद हम प्रिंस कट में जो हम टक्स लगाते हैं उसका निशान लगाएंगे। सबसे पहले हम फ्रंट वाले भाग में गले में गोलाई दे देंगे। बेल्ट वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं तो इसके लिए हम जो नेक वाला हमारा भाग है वहाँ से साढ़े ग्यारह इंच पर एक निशान लगाएंगे। उसके बाद जो हमारा आर्म होल वाला भाग है वहाँ पर हम बारह इंच का निशान लगाएंगे एक, क्योंकि हमारा जो आगे बेल्ट का जो आगे का भाग रहता है वो चौड़ा होता है और जो पीछे वाला भाग रहता है वो सकरा होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन रखेंगे। अब हम इन दोनों निशानों को मिला लेंगे इस तरह। इसके बाद जो हमारा ये नीचे वाला भाग है वो हमारा बेल्ट का भाग रहेगा। अब हम यहाँ प्रिंस कट के लिए निशान लगाएंगे तो इसके लिए हमें जो हमारा नेक का भाग है वहाँ से साढ़े चार इंच पर एक निशान लगाना है। ध्यान रहे ये जो हमारा नेक का भाग है उधर से हम निशान लगाएंगे, जो बंद भाग हमारी साइड है वहाँ से साढ़े चार इंच पर एक निशान लगाएंगे। और यहाँ हम एक टक्स डालेंगे। ये हमारा सबसे बड़ा टक्स होगा जो एक इंच का टक्स होगा। इस तरह से इसके सेंटर से आधा इंच हम एक साइड और आधा इंच दूसरी साइड लेकर निशान लगा देंगे। अब जो हमने ये टक्स का निशान लगाया उससे गोलाई लेते हुए हमारे आर्म होल की सेंटर से इस तरह गोलाई दे देंगे।
हम किसी भी नाप का ब्लाउज बना रहे हों उसमें इसी तरह से हम निशान लगाएंगे टक्स के लिए। ये सबसे बड़ा टक्स होगा हमारा और इसी से हमारी फिटिंग आती है ब्लाउज की। इसके बाद मैं यहाँ एक टक्स और लगाऊंगी जो उससे पहले हम यहाँ बेल्ट के यहाँ पर आधे इंच की इस तरह से गोलाई दे देंगे। अब इसके बाद हम एक टक्स और लगाएंगे जो ही नेक की साइड ही रहेगा। हम नेक नेक के यहाँ सेंटर में दो इंच का एक टक्स लगाएंगे और एक टक्स लगाएंगे हम हमारे शोल्डर के नीचे से। ये टक्स जो है हमारा चार इंच लगेगा। आप चाहें तो सिर्फ एक टक्स लगाकर ही ब्लाउज बना सकते हैं या आप चाहें तो इसमें एक तीन टक्स का प्रिंस cut Blouse बना सकते हैं। ये हमारे प्रिंस कट की drafting कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके बाद हम इसको ऐसे कट कर लेंगे। बीच से हमें जो ये निशान लगाया है वहाँ कट नहीं करेंगे, वहाँ सिर्फ हम टक्स लगाएंगे। बस हमें यहाँ बेल्ट को ही अलग करना है। आई होप आपको मेरा ये प्रिंस cut Blouse के cutting का तरीका पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं और ऐसे वीडियो आपके लिए बनाती रहूँ। आपको ये वीडियो अगर पसंद आया तो कमेंट करके बताएं ताकि मैं और प्रिंस cut Blouse की मेथड है जो आपके साथ शेयर करूँ। Thank you for watching.